दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 मई 2023 दिन शनिवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा, और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज का ग्रह गोचर आपके लिए अप्रत्याशित लाभ की स्थिति बना रहा है, इसलिए आज के समय का आप भरपूर सदुपयोग करें। लंबे समय से चले आ रहे किसी तनाव और चिंता से आज आपको राहत मिलेगी। धार्मिक स्थान में जाने का भी प्रोग्राम बनेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, आज दोपहर बाद कोई अप्रिय समाचार मिलने से मन थोड़ा व्यथित रहेगा। किसी भी महत्वपूर्ण वस्तु के चोरी होने का या फिर गुम होने का भी भय रहेगा। कई बार किसी मुद्दे पर ज्यादा सोच विचार करने की वजह से कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि भी हाथ से निकल सकती है, थोड़ा सचेत रहें। साथ ही साथ आपको बता दें, अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो आज उसे पूरा करने के लिए उचित समय है। सभी प्रकार के रिश्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुशियां आज महसूस होंगी। घर के रखरखाव तथा साज सज्जा संबंधित कार्यों में भी समय व्यतीत होगा। साथ ही साथ आपको बता दें, कभी कभी आत्मविश्वास में कमी तथा आलस की वजह से बनते बनते कामों में रुकावटें आ सकती हैं। अपनी नकारात्मक कमियों को दूर करके आप बेहतरीन रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों के साथ ज्यादा घूमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आप बेहतरीन तरीके से अपने कामों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे।
अपनी छुपी हुई प्रतिभाओं को समझें और उनको सही दिशा में लगाएं। भाइयों के साथ किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर सकारात्मक विचार विमर्श हो सकता है। साथ ही साथ बता दें, शेयर, सट्टा आदि में किसी भी प्रकार का आप निवेश आज ना करें तथा किसी अनजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी ना पड़ें। घर में मेहमानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण काम भी रुक सकते हैं, इसलिए अपने काम के प्रति थोड़ा सजग रहें। दोस्तों, साथ ही साथ आपको बता दें, आज का जो समय है वह समय पूर्णतः आपके पक्ष में है। वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा। साथ ही साथ आपको अपने अंदर अद्भुत आत्मविश्वास और आत्मबल भी महसूस होगा। शांति की चाह में किसी धार्मिक स्थल पे भी समय व्यतीत होगा, परंतु किसी भी व्यक्ति के साथ बातचीत करते समय आपको सावधानी भी बरतनी होगी। कोई नकारात्मक बात आपसी संबंधों को खराब भी कर सकती है। आलस की वजह से काम को कुछ टालने की प्रवृत्ति भी रहेगी। विद्यार्थी वर्ग अपने पढ़ाई के प्रति ज्यादा एकाग्रचित रहे। परंतु दोस्तों आपको बता दें, आपको यह ध्यान रखना होगा कि आज का दिन आपके लिए बहुत लाभकारी भी है। अपने उद्देश्यों पर आपको ध्यान केंद्रित करना होगा। दौड़ धूप की अधिकता रहेगी, परंतु कार्यों में भी सफलता मिलेगी, जो कि आपकी थकान को दूर कर देगी। अनुभवी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बेहतरीन आपको सीखने को मिलेगा। जहां दोस्तों मन में यदि किसी भी प्रकार की कोई दुविधा चल रही है तो उसका आज Samadhan भी निकलेगा। संतान द्वारा कोई शुभ समाचार मिलने से घर में प्रसन्नता का माहौल भी रहेगा। धन प्राप्ति की दिशा में किए गए आज सारे प्लान आपके लिए सफल होंगे, आपको सफलता मिलेगी। धन प्राप्ति के आज प्रबल योग हैं। किसी न किसी माध्यम से आज आपको धन की प्राप्ति होनी ही है, क्योंकि धन लाभ के आज योग हैं आपके लिए। समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को हाथ से ना जाने दें। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, पारिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तथा शॉपिंग में आज समय व्यतीत करने से आपसी संबंधों में और अधिक मधुरता आएगी। साथ ही साथ पति पत्नी में आपसी सामंजस्य का भाव विद्यमान रहेगा। पारिवारिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना आपके लिए आवश्यक है। साथ ही साथ रिश्तेदारों से संबंधित कोई शुभ सूचना मिलने से घर में उत्सव भरा माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों में भी और अधिक नजदीकियां आएंगी। साथ ही साथ आपको बता दें, वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे, परंतु मित्रों से अधिक मेलजोल रखना आपसी संबंधों में थोड़ी परेशानी उत्पन्न कर सकता है। लेकिन आपको बता दें, प्रेम संबंधों के लिए मतलब प्रेम जीवन के लिए आज का दिन आपके लिए अत्यंत लाभप्रद समय रहेगा। बहुत ही अच्छा समय है आज का प्रेम जीवन के लिए, भरपूर लाभ उठाएं। और दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें आज आपका व्यवसाय कैरियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आप अपने कार्य क्षेत्र में आज धन लाभ प्राप्ति होते हुए देखेंगे। जहां दोस्तों कार्य क्षेत्र में धन लाभ प्राप्ति के लिए किए गए नए अनुबंध आज विकसित होंगे तथा नई योजनाएं बनेंगी। रुके हुए काम भी आज निपटेंगे। कोई नया काम शुरू करने से पहले घर के अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आप अवश्य लें, आपके लिए हितकारी रहेगा, लाभकारी रहेगा। और साथ ही साथ आपको बता दें प्रॉपर्टी संबंधित कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी तथा व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं भी बनेंगी और वह योजनाएं सफल भी होंगी। साथ ही साथ नौकरी करने वालों को नौकरी में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेने से राहत मिलेगी। नौकरी की दृष्टि से आज का समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी आज आपको मिलकर ही रहेगी, जिससे आपको खुशी का अनुभव होगा। साथ ही साथ बता दें कुछ नए व्यवसायिक अनुबंध भी आज प्राप्त होंगे। पेपर वर्क करते समय बहुत अधिक आपको सावधानी बरतनी होगी। जरा सी लापरवाही नुकसानदायक साबित हो सकती है। इस समय कार्य की गुणवत्ता को और अधिक बेहतर करना आपके लिए अति आवश्यक है। साथ ही साथ व्यवसायिक दृष्टिकोण से समय आज का पूर्णतः आपके पक्ष में है। आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में आज सक्षम रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर्स ऑफिसर से सकारात्मक परिणाम हासिल होंगे। साथ ही साथ अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वहन आप बखूबी करेंगे। साथ ही साथ एक बात का ध्यान रखें, नौकरी पेशा व्यक्ति अतिरिक्त आय प्राप्ति के लिए किसी भी प्रकार का कोई अन्य प्रयास ना करें, क्योंकि किसी भी प्रकार की मानहानि के भी आज योग बन रहे हैं। जैसी आपकी नौकरी चल रही है, ईमानदारी से बस नौकरी में लगे रहें। अतिरिक्त आय प्राप्ति का मन में कोई भी लालच ना लाएं, आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, मानहानि के भी योग बन सकते हैं। तो इसलिए जितना मिल रहा है उसमें संतुष्ट रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें अत्याधिक काम की वजह से आज आपको थकान व कमजोरी महसूस होगी। समय समय पर आराम भी लेना आवश्यक है। साथ ही साथ ध्यान रखें कि गिरने या फिर चोट लगने की भी आज आशंका लग रही है। आज आप वाहन बहुत ही ध्यान पूर्वक चलाएं, ध्यान से चलाएं, दुर्घटना के भी आज योग हैं। और दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है 5 और भाग्यशाली रंग रहने वाला है नारंगी और सुनहरा। और दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, किन उपायों को करने से आपको लाभ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आप छोटी कन्याओं में खीर बांटें, ऐसा करने से आर्थिक उन्नति होती है, आर्थिक लाभ के योग बनते हैं। दोस्तों साथ ही साथ आज आप नारंगी या फिर सुनहरे रंग का रुमाल जेब में रखें। या दोस्तों जेब में रुमाल रखना आर्थिक स्थिति के लिए शुभ होता है। सुनहरे रंग का हो या फिर नारंगी रंग का हो, रुमाल जरूर रखें। आज आप अपनी जेब में लाभ मिलेगा आपको। और दोस्तों साथ ही साथ क्या करें आप, यदि आप शराब का सेवन करते हैं तो उसे त्याग दें, इससे मंगल बिगड़ता है। पारिवारिक सुख हेतु इसका त्याग करें, ऐसा करने से घर परिवार में सुख समृद्धि का वास होता है और आपके जीवन से जो भी दुख दर्द कष्ट हैं उनसे भी आपको धीरे धीरे छुटकारा मिल जाता है। यदि आप शराब का सेवन करते हैं तो उसे आज ही त्याग दें, मंगल बिगड़ता है इससे। और दोस्तों अब बात करें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपका भाग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भाग्य का पूरे 90% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।